नमस्कार, मैं भागेश्री, आज की इस खाश पेशकश में आप स्वभी का स्वागत है, जा आप देख रहे हैं देश-प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास खबरे शिवसिना प्रमुप उद्धव ठाकरे की सियासी मुश्किले कम होने का नाम नहीं ले रिये विनोधी अंदाज में कहा कि आपको भगवान का आशिरवाद मिला है लेकिन शादी के बाद कुछ ने करेंगे तो बच्चे कैसी होंगे तो उधर मुंबे में एक बच्ची ने सियम एकनाश शिंदे से पूछा कि क्या बार्ट पिडियो की मदद करने के लिए वह भी सियम बन सकती है इस बीच महाराश्रे के हिजा विवात एक बार फिर गरमाया है निट परिक्षा के दोरान आरोप है कि एक छात्रा का हिजा उतरवाया गया प्रदेश की इन पाच बड़ी और खासकबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रही है हमारे साथ बीमसी चुनाव में उनकी पार्टी महाराश्र नव निर्मान सेना एक बड़े प्लेयर के रूप में दिख सकती है राश्ठाकरे की पैर की सरजरी पिछले दिनों हुई थी और तब से वह आराम कर रहे थे लंबे अरसे बात वह फिर से एक्टिव हुए है जिसे देवेंद देवेंद्र फर्णवीस राश्ठाकरे के घर शिवतीर्थ पोचे थे और उनसे मुलाकात की थी माना जा रहा है कि देवेंद्र फर्णवीस से उनकी बीमसी चुनाव को लेकर बात हुई थी राश्ठाकरे अब मुंबई में मने से पदादी कारियों और कार्योकरताओं की विदानसबा शेत्रवार बैठक करने जा रहे हैं बताया जा रहा है कि यह मुंबई नगर नीगम के आगामी चुनाव की तयारी है इसलिए इन बैठकों में समंधि शेत्रों के पारश्ठपत के इच्छुक उमेद्वार भी शामिल होंगे एस बैठक में राश्ठाकरे मु अगामी नगर निकाय चुनाव में शेउसेना की ताकत कमजोर हुई है महारश्ठ के मुख्यमंत्री एकनाज शिंदेगुट ने पार्टी की नई राश्ठिय कार्यकारनी का कंठन किया है खास बात है कि इसमें उद्धव ठाकरे को भी अध्यक्षब बनाया गया है जबकि शिंदे ने नया प्रमुक नेता का पत समाला इसके अलावा भी राश्ठिय कार्यकारनी में जून में पार्टी की बगावत करने वाले कई विधायक शामिले खबर है कि शिंदेगुट आज चुनाव आयोक का भी रुप कर सकते हैं रिपोर्ट्स के मुताबिक शिंदेगु बैठक हुई थी कैथी तोर पर नई कार्यकारनी में दीपक के सरकर को प्रवक्ता पुर्व मंत्री रामदास कदम पुर्व सांसर आनंद राव अच्सुल को नेता और पुर्व बीमसी पारशत यश्वंत जादो पुर्व मंत्रियों गुलाब राव पार्ट और उदय सामं विजय नहाटा पुर्व सांसर शिवाजी राव अधल राव पार्टिल को उपनेता के तोर पर नियुक्त किया गया है वही पार्टी के राजसबा सांसर संजय रावत ने दावा किया है कि शिंदे की तरब से गठित राश्टिय कार्यकारनी की कोई कानुन वैध्यता नहीं यह अब आला साहिब ठाकरे की शिवसेना है और पार्टी अध्यक्षर ठाकरे है केंद्रिय मंत्री और वरिष्ट बीजेपी नेता नितिन गड़करी एक बयान की वज़े से सुर्ख्यों में है अमरावती में गड़करी ने कहा कि आपको भगवान का आशिरवाद मिला है ल मुझे बस इतना कहना है कि आप सब प्रहतनवादी बने गड़करी ने कहा कि हमें खेती करनी है तो पहले क्रमांक पर खेती दूसरे नमबर पर व्यवसाय और तीसरे नमबर पर नोकरी होनी चाहिए अगर आपने तै कर लिया है तो आदूनी तकनिक के जरिये अपनी उत्मा दन बेच सकते है अगर विला शिंदे लंडन में अपना अंगुर बेच सकते है तो अपने संत्रे विदेशी बाजार में क्यों नहीं जा सकते आखिर हम क्यों पीछे है इसके लिए पशिम माराश्ट नहीं बलकि आप खुद जिम्यदार है गरकरी ने कुरुशी महाविद् दे कर कोई मतलब नहीं है बाप दिखाओ नहीं तो शाद्ध करो मुंबई में एकना शिंदे के नंदन्वन बंगले पर मिलने पहुची एक बच्ची के अंदाज ने सबका दिल जीत लिया रतनागरी की रहने वाली बच्ची का नाम आनंदा डामरे है वाइरल वीडियो में बच्ची शिंदे से एक सवाल पूछती नजर आ रही है गुवाटी जाने की बात के बाद बच्ची ने पूचा कि क्या आप बाढ़ पिडिता की मदद करने वह भी सीम बन सकती है इस बात पर शिंदे ने मुस्कुरा कर सिर हिलाया जबकि अन्य लोग हसने लगे मुख्यमं के साथ सूरत और फिर गुवाटी निकल गए थे इस दवरान शिंदे गुट की तरह से गुवाटी में आई बाढ़ की त्रासदी से निपटने के लिए आर्थिक मदद भी की गई थी इसके बाद शिंदे ने महाराश्य में वापसी की और सत्ता परिवर्तन के बाद सियम ब बना सकते हैं चिंदे इसी क्रम में दिल्ली पहुंच योजना को सुन्य जित धंक से आगे बढ़ा रहे हैं महाराश्टे में हिजाब विवात का मामला एक बार फिर से सामने आये महाराश्टे के वाशिम जिले में राश्टी योग्यता सहर प्रविश प्रक्रिया के दोरान हिजाब को लेकर हंगामा हुआ है आरोप है कि एक छात्रा का हिजाब उत्रवाया गया मामले में मुसलिम छात्राओं ने वाशिम पुलिस टेशन में लिखित शिकायद दी है पुलिस का कहना है कि मामले की जाजकर उचित कारवाई की जाएगी उधर कॉलेज प्रबंधन ने छात्रा के आरूपों से इनकार किया है कॉलेज का कहना है कि हमने निर्धारित की गई सबी गाइडलाइन्स का पालन किया है यूती की और से लगाए गए आरोथ बेबुनियाद है दरसल सतारा जुलेई को महाराष्ट समय देशबर में निट की परिक्षा थी इस दोरान वाशिम के मातोश्री शांताबाई गोटे महाविद्दाले को भी परिक्षा केंद्र बनाया गया था आरोपे की परिक्षा के दोरान एक मुस्लिम छात्रा को चहरा और हॉल्टी की दिखाने के बावजूद बुर्का उतारने पर मजबूर किया गया इस घटना पर महाराष्टे के उपमुख्यमंत्री देवेंद्र फंडवीस ने भी सग्यान लिया है इस बारे में स्टूडन्ट और उनके परिजनों की तरफ से वाशिम पुलिस स्टेशन में शिकायद दर्ज कराई गया है जो चात्रा बुर्का जब्रन उतारने की बात कर रही है वह परिक्षा केंद्र पर काफी देर से आई थी यूती द्वारा लगाए गये आरोब बेभुनियाद है उत्रप्रदेश में अब मदर साफ शिक्षक बनने के लिए भी यूपे शिक्षक पात्रता परिक्षा पास करना अनिवाय होगा तो बिहार के सितामडी जिले में बीजेपी से निशका सितनुपुर्शर्मा का सोशल मीडिया पर स्रेडस लगाने पर यूवक पर चापकु से हमला करने की खबर आईये वही सेना में भरती अग्निपत योजना को चुनोती देते हुए दायर की गई आचिका पर सुप्रिम कोर्ड आज सुनवाई करेगा तो उधर सांसत के मानसुन सत्र में लोकसभा और राजसभा में कई विपक्षी दलों के संसदों ने सेना में भरती अग्मपत योजना, GST में बड़ोतरी और महेंगाई समित अन्यमुद्धों को लेकर जोरदार हंगामा किया इस बिच केलर पुलिस ने निट परिक्षा के चात्राओं से अंडर गार्मेंट उतरवाने के कथित मामले को आज केस दर्ज गिया है देश भर की इन पाच बड़ी और खास खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रही है हमारे साथ उत्तर प्रदेश सरकार मदरसा में टीचर्स की नियुक्टी प्रक्रिया में बदलाव करने के प्रस्ताओं पर विचार कर रही है इसके तहद इन शिक्षन संस्तानों में पढ़ाने के लिए यूपी शिक्षक पातरता परिक्षा को पास करना अनिवार्या कर दिया जाएगा मदरसों में नौन इस्लामिक सब्जेक्ट जैसे की विज्ञान और सोशल सायन्स की शिक्षा को बढ़ावा देना इस कदम का लक्ष है साथी इससे अध्यापकों के चैन में पारदरशीता आने की बाद भी कही जा रही है फिलाल मदरसों में मैनेजमेंट की और से उन टीचर्स की नियुक्ती होती है जिनके पास ग्रेजुएशन और बीएट की डिगरी हो प्रस्ताओं के मुताबिक विभाग की और M.D.E.T. का आयोजन होगा यह T.E.T. से अलग होगा जो की Basic Education Board of State की और से कराया जाता है योगी आधितेनात सरकार ने 2018 में मदरसों में N.C.E.R.T. से लबस लागू किया था अब यह पाया गया है कि विज्ञान और सामाजिक विज्ञान जैसे विशयों की पड़ाई लिखाई संतोष जनक नहीं है बोड के एक अधिकारी ने बताया कि जहां मदरसा प्रबंदन समितिया अभी भी शिक्षकों की नियुक्ति का अधिकार रखती है अगर वे T.E.T. योग्य नहीं है तो मदरसों की वित्य सहायाता वापस ले ली जाए राज्या में लगवक 560 सहायाता प्राप्त मदर से है जिन में 8400 शिक्षक है अलपसंक्यां कल्यान राज्यमंत्री दानिश आजाद अनसारी ने कहा हम नया नियम लाने की योजना बना रहे हैं प्रस्ताव सरकार को विचार के लिए भेजा जा चुका है बिहार की सीता मड़ी जिले में बीजेपी से निसकासित नुपुर शर्मा का सोशल मीडिया पर स्टेट्स लगाने पर युवक पर चाकु से हमले की खबर आई है मामला जिले के नानपूर थाना इलाके का है घायल युवक अंकिता जा डियम सी एच अस्पताल में भरती है युवक ने एक टीवी चैनल को दिये इंटर्वियो में कहा कि 15 जुलाई को चाय दुकान पर कुछ लोग आए और उससे पूछा कि क्या वहन उपर शर्मा का समर्तक है अंकित ने कहा तो हमलावरों ने पहले हाता पाई की और फिर चाकू से उसके पेट एवम कमर पे छहए ओर कर दिये अंकित ने उसी वक दो हमलावरों को पकड़ लिया लेकिन करीब 25 लोगों की भीड़ आई और उनने छुड़ा ले गई अंकित का कहना है कि हमलावरों से उसके कोई जान पहचान नहीं है मामले में चारी वग गोड़ा उर्फ गुलाब रब्बानी, मुहमद नेहाल, मुहमद हेलाल और मुहमद बेलाल को आरोपी बनाया गया है इन में से दो को गुरफतार कर लिया गया है, हाला कि पुलिस ने नुपूर शर्मा एंगल से जाच से इंकार कर दिया है सीता मड़ी स्प के मुताबिक अंकित के भाई आशिश कुमार जहां ने एफाई आर में नुपूर शर्मा को लेकर हुए विवाद का कोई जिक्र नहीं किया अंकित के मुह पर सिगरेट का धुआ छोड़ने को लेकर दोनों पक्षों के बीच विवाद हुआ था इसके बाद नशे में चार-पाज लोगों ने वारदात को अंजाम दे दिया शरार्ती तत्वई से सांप्रादाइक रूप देने की कोशिश कर रहे है केंद्र सरकार द्वारा लगाई गई सेना की नई भरती योजना अग्निपत को चुनवती देने वाली याचिकाओ पर आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई दोनों पक्षों की दलिल सुनने के बाद सुप्रीम कोट ने अगनिपत योजना से जुड़ी सभी आचिकाओ को दिल्ली हाई कोट में ट्रांसफर कर दिया है इतना ही नहीं सुप्रीम कोट ने केरल, पंजाब और हरियाना, पटना और उत्तरा खंड के हाई कोट से भी अगनिपत के खिलाप सबी जन हित्य आचिकाओ को दिल्ली हाई कोट में स्तनांतरित करने के लिए कहा है अग्नीपत योजना के खिलाब سुप्रीम कोर्ट में तीन याचिकाय दाखल की गई थी जिन में इस योजना पर फिलाल रोक लगाने की मांग की गई थी याचिका करताओं ने ये भी मांग की थी कि जो सेना की नौकरी पाने की प्रक्रिया में है उन पर ये योजना लागू नहीं की जानी चाहिए केंदर ने 21 जून को सुप्रीम कोट में एक कैवेट अर्जिद आखल कर रक्षा बलो की लिए अगनिपद भरती योजना को चुनती देनी वाली याचिकाओ पर सरकार का पक्ष भी सुनने की मांग की है इसमें अपील की गई है कि उसका पक्ष सुने बिना कोई आदेश ना दिया जाए बता दे एक वारी द्वारा यह सुनिशित करने के लिए एक कैवेट आवेदन दायर किया जाता है कि उसका पक्ष सुने बिना उसके खिलाब कोई प्रतिकूल आदेश पारित नहीं किया जाए केंद्र की अधिस उचना को रद्द करने की मांग करने वाली जनहित याचिका अधिवक्त आयमेल शर्मा ने दायर की थी जिसमें कहा गया था कि यहाँ योजना अवेद और असावेदानिक है संसत के मौनसून सत्र के पहले दिन लोकसबा और राजसबा में कई विपक्षी दलों के सदस्यों ने सेना में भरती की अगनीपत योजना जिसमें बड़ोत्री और महंगाई समित अन्यमुद्दों को लेगर सदन में हंगाम किया हंगामे के बाद कारवाई एक बार के स्तगन के बाद दिन भर के लिए स्तगन कर दी गई विपक्ष के सदस्यों ने राज्यसबा के सबापती के चल रहे भाषन को बादित करते हुए मुद्दे उठाए और केंद्र सरकार के खिलाप नारे बाजी करते हुए ताना शाही नहीं छेलेगी के नारे लगाए राज्यसबा में कॉंग्रेस पार्टी के नेता मलीक अर्जुन खडगे ने कहा कि हाउस के अंदर और बाहर गांधी प्रतिमा के पास भी विरोध होगा हमने सबी दलों से अपिल की है कि दाम बढ़ने और जीस्टी हाइक के खिलाप विरोध प्रदर्शन करी वही CPI के सांसत विनाई विस्वम ने भी GST बड़ोत्री को एंटी पीपल करार दिया कॉंग्रेस आम आद्मी पार्टी और शिवसेना सहिच सयुक्त विपक्ष ने शपत ग्रहन और श्रादान जली के बाद सदन में हंगामा किया राजसबा के सबापती एम वैकईया नाइडू ने सदस्य से सदन की गरीमा बनाय रखने और इसे सामान्य तरीके से कारवाई जारी रखने अनुरोथ किया लेकिन विपक्षीदलों के कई सदस्य सदन के वेल में आ गय और नारे बाजी करने लगी नारे बाजी जारी रहने के कारण सदन की कारवाई मंगलवार सुबग 11 बजे तक के लिए स्तगित कर दी गई कीरल पुलिस ने मंगलवार को नीट परिक्षा में छात्राओ से अंडर गार्मेंट सुतरवाने के कथित मामले में केस दर्च कर लिया है बता दे कि 17 जुलाई 2022 को देश भर में मेडिकल पाठ्यक्रमों में प्रवेश के लिए राश्ट्य पात्रता सहप्रवेश परिक्षा यानि नीट यूजी का आयोजन किया गया था 18 लाक से अधिक छात्रों ने इस परिक्षा में भाग लिया था हाला कि परिक्षा को लेकर विवाद तब सामने आया जब यह बात सामने आई कि केरल के कोलम में परिक्षा में शामिल होने वाली यूतियों को परिक्षा में बैटने के अनुमति देने के लिए अंडर गार्म में बैठने के दौरान अपमान जनक अनुभव का सामना करने वाली एक लड़की की शिकायत पर यह मामला दर्च कर दिया गया है वही कोलम में नीट परिक्षा केंद्र अधिक शक ने कहा है कि शिकायत मन गड़न्थ है और गलत मंशा से दर्च कराए गई है लेकिन केरल राज में पढ़ रही भीशन गर्मी को लेकर दुरिया को आगा किया है तो चीन पर आरोफ है कि वह 40,000 बार शमी को के शोशन के लिए सिदे जिम्यदार है वही पाकिस्तान के पुर्वप्रधान मंत्री नवाज शरीफ का मानना है कि आंतराश्ट्रिया मुद्रा को से समझोता करन के लिए सरकार ने जो मुश्किल फैसले किये हैं उसे के कारण सत्तारूर पाकिस्तान मुस्लिफ लिग नवास अर्था पंजाब विदान सभा उपचनाव में हारी है तो उधर विद्यानिकों का मानना है कि करोडों साल पहले मंगल पर पानी था ऐसे में हो सकता है कि उस वक आच खास खबरों को विस्तार से जाननी के लिए बने रही है हमारे साथ अमेरिका की आंतरिक्ष एजिंसी नासा ने एशिया यूरोप उत्तरी अफ्रीका और पश्चिमी एशिया में पढ़ रही भीशन गर्मी को लेकर दूरिया को आगा किया है इन सभी जगह उपर ताप अमान है निली धर्ती भीशन गर्मी की वज़़ से लाल नजर आ रही है तस्वीर में नजर आ रहा है कि उत्तरी भारत भी प्रचंड गर्मी का सामना कर रहा है नासा के नक्षे में उत्तर प्रदेश हरियाना राजस्तान और मदब प्रदेश के कुछ हिस्से बहुत ही से गुजर रहा है वहां भयान गर्मी ने आग को भढ़का दिया है जो पुर्तगाल स्पेन और फ्रांस के कुछ हिस्सों तक भढ़क गई है पुर्तगाल में तापमा 13 जुलेई और 45 डिग्री सेलसियस तक पहुच गया है 3000 हेक्टर का इलाका जलकर राख हो गया है आदा द चलन हो गया है जिससे 11 परवत्रोईयों की मोत हो गई है यह अभी माना जा रहा है कि सारे रेकॉर्ड बिटन में तूट सकते हैं चीन अपनी विस्तारवादी नीतियों के लिए चर्शित तो है लेकिन कम ही लोग जानते होंगे कि वह 40,000 बाल श्रमिकों के शोशन के लिए खबर के मताबिक चीन ने कांगो की कोबाल्ट खदानों में हजारों बाल श्रमिकों का शोशन किया है इस गंबीर विशे को लेकर गवाहों ने कांगो लोग तांत्रित गनराज्य के खनन उद्योग में बाल श्रम और मानोधिकार उल्लंगन के बारे में कॉंग्रेस की सुन चलित करने वाले कोबाल्ट का खणन किया जा सके दरसल चीन अपनी अर्थव्यवस्ता और फैशिक एजंडा को बढ़ावा देने के लिए डी आर्सी के विशाल कोबाल्ट संसादनों का खणन करता है जहां श्रमिकों और बाल श्रमिकों का शोशन किया जाता है बता देकी चिन डिसी आर के खनन उद्योग का प्रमुख खिला दिये 2019 तक चिन ने अपने कोबाल का 83 फिसदी और तांबे के मिश्रधातूओं का 9% DRC से आयत किया है चिनी कम्यूनिस पार्टी की तथा कथित ग्रीन एकोनॉमी को बढ़ावा देने के लिए बैटरी और लिथियम के पाकिस्तान के पुर्व प्रधान मंतरी नवास शरीफ का मानना है कि आंतराशिय मुद्रा कोश से समझोता करने के लिए सरकार ने जो मुश्किल पैसले किये है उसी के कारण सत्तारूर पाकिस्तान मुस्लिम लिग नवास अर्थाथ पी एमलन पंजाब विदान सभा उपच पंजाब के एसेंबली उपचुनाओं में वरतमान प्रधान मंतरी शहबास शरीफ को करारा जटका देते हुए बुरी तरह हराया है पंजाब की 20 में से 18 सीटों पर इमरान पार्टी ने चुनाओं जीत लिए है इससे पहले साल 2018 में पाकिस्तान में आम चुनाओं हुए थे इस चुनाओं में भी इमरान खान की पार्टी को इतनी सीटे हासिल नहीं हुई थी जितनी इस बार PTI ने वहाँ जीत दर्श की है चुनाओं की ये नतीजे शहबास के बेटे मुख्यमंतरी हमजा शहबास के लिए खत्रे की घंटी है वह पंजाब प्रांत के सीम का अपना सुप्रिम कोड के आदेश पर मुख्यमंतरी पत के लिए यहां 22 जुलेई को चुनाओं होना है PTI PMLQ के सयुक्त उमिद्वाद सौधरी परवेश इलाही के नए मुख्यमंतरी बनने की संभाव ना जताई जा रही है तीन भार प्रदान मंतरी रह चुफे शरीफ फिलहाल ल प्रुत्वी और मंगल में काफी समानता है वैद्नानिको का मानना है कि करोडों साल पहले मंगल पर पानी था ऐसे में हो सकता है कि उस वक्त वहाँ पर जीवन भी रहा हो अमेरिके स्पेस एजनसी नासा इस पर काफी लंबे समय से रिसर्च कर रही है पिछले साल नासा ने अपने पर्सिवरेंस रोवर्स को मंगल पर उतारा था जो वहाँ पर खुदाई करके लगातार सैंपल एकठा कर रहा है इन सैंपल को प्रुत्वी पर लाने की भी प्रक्रिया चल रही है लेकिन अब बहुत से वैद्नानिकों ने इस पर चिंता जताई है दरसल नासा का मान है कि अगर मंगल पर जीवन के सबूत पाने है तो वहाँ के सैंपल की जांच करनी जरूरी है अभी इंसान इतने विकसित नहीं है कि वो मंगल पर जाकर वापस आप आए ऐसे में पर्सिवरेंस ने जो सैंपल इखटा किया है उसे प्रुत्वी पर लाने की तयारी हो रही है इसमें वहाँ की मिट्टी पत्थर आदी शामिल होंगे नासा ने इसके लिए अगले यान पर काम शुरू कर दिया है लेकिन उसके इस प्रोजेक्ट पर कई वैदनानिकों ने सवाल उठाये हैं कुछ वैदनानिकों का और आलोचकों ने कहा कि नासा का ये कदम बहुती मू पुरा असर पढ़ सकता है अभी तक किसी को नहीं पता कि मंगल के सैंपल में क्या विनाशक चीजे चीफी है ऐसे में नासा की वज़े से सभी खत्रे में पढ़ जाएंगे हाला कि नासा ने कहा कि ये वहाँ से आने वाले सैंपल खास तरह के चेंबर में पैक होकर आएंगे इसके बाद हुई सेकेरिटी लाब में इनकी जांच की जाएगी एस दोरान ऐसे सभी उपकर्णों की तैनाती होगी जिससे संक्रमन ना फैले अमेरिका के न्यूजर्सी के एक मातर महिला जेल से एक संसनी केस मामला सामने आया है जहां एक ट्रांसजेंडर कैदी ने दो साती महिला कैदियों को प्रेगनेंट कर दिया जेल प्रशासक ने ट्रांसजेंडर कैदी को दूसरे जेल में ट्रांसफर कर दिया है जहां उसे एक कमजोर सेल में रखा गया है आरूपी कैदी का नाम डेमी माइनर है जिसने अपने गोद लेने वाले पिता की हत्या कर दी थी और उस जुर्म में वो 30 साल की सजा काट रही है रिपोर्ट के मुताबिक पिता की हत्या करने के जुर्म में 30 साल से जेल की सजा काट रही ट्रांसजेंडर कैदी डेमी माइनर को अपने एक ब्लॉग में जेल के गाड्स पर आरोप लगाते हुए कहा कि आप जो कर रहे हैं वो सही नहीं है यहाँ कोई कैमेरा नहीं लगा हुआ है जेल में ट्रांसफर करने के दौरान इससे फासी लगा कर आत्मात्य करने की भी कोशिश की थी जिसके बाद उसे सुसाइड पॉच पर रखा गया था उसने यह भी आरोप लगाया है कि उसे एक ऐसे जेल में ट्रांसफर कर दिया है जहां पूरुष कैदी उसे धंकिया देते हैं कैदी डेमी माइनर ने कहा कि जेल प्रशासे ने ऐसी जगह पर मुझे ट्रांसफर कर सेक्स अपरास्त से बचने की मेर मेरे मानव अधिकार का उल्लंगन किया है क्योंकि इस जेल में काफी खुंखार कैदी बंध है जो मेरे उपर हमला कर सकते हैं तो आज की इस खाश पेशकश में बस इतना है कल फिर मिलेंगे तब तक के लिए देखते रही है वीके बीन्यूस नमस्कार